हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको इस टर्टल वाइन की कटिंग लगाना सिखाऊंगा यह मैं टर्टल वाइन की कटिंग कहीं से लेकर आया हूँ और अब मैं इन्हें अपने पॉर्ट में ग्रो करूंगा इस प्लांट को केलेसिया रेपेंस भी बोला जाता है और भी इसके बहुत बहुत सारे नाम है और इसे कई नाम है उसे जाना जाता है और यह बहुत जादा इसी टू ग्रो इसी टू मैंटेंड प्लांट है यह एक संकोलेंड वराइटी से ब्लोंग करता है और यह चोटे से पोट में हैंगिंग बास्केट में ओग जाता है और यह दिखें मैंने एक बास्केट ले ली है और इसके अंदर मैं इसे ग्रो करूँगा इसका हैंगिंग बास्केट बनाऊँगा और इसको जो soil चाहिए होगी वो बिल्कुल भुरबुरी और sandy soil चाहिए क्योंकि इसे ज़्यादा पानी अपने pot में रोकना पसंद नहीं है इसलिए मैंने 40% normal garden soil और 40% river sand और 20% cowden compost यूज किया है आप इसकी जगावर में compost भी यूज कर सकते हैं और इसे थोड़ा सा moisture पसंद है थोड़ा हलका सा soil में नमी रहे हैं जिन में से की roots से निकलेंगी लेकिन आप इसकी पत्तियों को हटा लीजिए ताकर आप इनके 3-4 node area इस soil में लगा लीजिए और इसकी care भी बहुत आसान सी है और इसे जादा care की भी जरुवत नहीं होती है नहीं ज़्यदा खाथ की जरुवत है ना खाथ की normal soil में लगाना चाहें तो आप उसमें भी लगा सकते हैं उसमें भी बहुत अच्छी तरीकी से grow कर लेता है लेकिन अगर हम इसे थोड़ा खा growing plant है और बहुत easy to grow है आगर आप beginner है तो आप इसे grow कर सकते हैं यह बहुत आसान तरीके से grow हो जाता है तो मैं जल्ली एली इसकी सारी cuttings लगा लेता हूँ कि कटिंग से लगाने के बाद अब बारी आती है इसके अंदर थोड़ी ऊपर से soil डालने की क्योंकि जितने भी node area अगर किसी के निकल गए होंगे तो वो इससे cover हो जाएंगे और अब हम इसके अंदर पानी देंगी पानी आप शावर से दे सकते हैं या फिर इस तरीके से हाथ से फिला कर दे सकते हैं जिससे कि इसमें soil में गड़ा नहीं होगा और हमारे प्लांट अच्छी तरीके से ग्रो होगा तो बस आज की वीडियो में इतना ही फिर मिलते हैं किसी नेक्स टोटियो में